इस वीडियो में हम लोग गुना से संबंधित कुछ नियम को पढ़ने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला है कि यदि एक्स में हम बाईस से गुना करेंगे तो क्या होगा, तो एक्स बाई। देखिए ध्यान दीजिएगा यहाँ पे एक्स के आगे कुछ नहीं, यानी प्लस है, ये भी प्लस है, यानी यहाँ पे हम लोग जो ये अप्लाई किया है कि प्लस गुने प्लस बराबर क्या होगा, प्लस होगा, ठीक है। अगला है कि माइनस एक्स गुने बाई, यानी माइनस एक्स गुने बाई कुछ नहीं है तो यहाँ पे आगे प्लस है, तो माइनस एक्स वाई, यानी कि इससे हमने ये जाना कि यदि माइनस गुने प्लस रहेगा तो इसका आंसर हमेशा माइनस में आएगा। अगला है कि प्लस गुने माइनस, यानी कि देखिए यहाँ पे एक्स गुने माइनस वाई, तो यानी माइनस एक्स वाई, यानी यहाँ पे ये चला कि प्लस गुने माइनस बराबर माइनस। अगला माइनस एक्स गुने माइनस वाई बराबर प्लस एक्स वाई, तो प्लस एक्स वाई को आप प्लस आगे लिखिए या ना लिखिए उससे कोई दिक्कत नहीं होगा। यानी इसको आप लिखिएगा कि माइनस गुने माइनस बराबर क्या होता है, प्लस। इससे ये एक बात समझ में आया कि यदि दोनों जगह पे चिन्ह समान हो तो आंसर प्लस में आएगा। देखिए यहाँ प्लस यहाँ प्लस तो आंसर प्लस में, यहाँ माइनस यहाँ माइनस यहाँ आंसर प्लस में, और चिन्ह भिन्न हो तो उसका आंसर माइनस में आएगा। यानी यहाँ पे प्लस गुने प्लस बराबर प्लस, माइनस गुने प्लस बराबर माइनस, प्लस गुने माइनस बराबर माइनस, माइनस गुने माइनस बराबर प्लस होता है, ठीक है। यानी आपको यहाँ पे आप क्वेश्चन दे दे, समझिए सबसे पहला क्वेश्चन आपको मिल जाए, यहाँ पे आपको गुना करना है कि टू एक्स, टू एक्स को यदि आपको गुना करना है माइनस थ्री से, ठीक है, टू एक्स को माइनस थ्री से गुना करना है तो इसका आंसर क्या आएगा। देखिए दो को, देखिए सबसे पहले यहाँ क्या है प्लस, तो प्लस गुने माइनस बराबर क्या होगा, तो माइनस होगा। दो में तीन से गुना करेंगे तो दो तिया छः और एक है तो एक्स, यानी माइनस दो एक्स गुने माइनस तीन बराबर कितना होता है, माइनस छः एक्स। दूसरा प्रश्न देखिए, अगर आपको प्रश्न में दिया हो कि माइनस छः गुने माइनस नौ बराबर, तो देखिए माइनस गुने माइनस बराबर प्लस, ठीक है, माइनस गुने माइनस प्लस और छः को नौ से गुना करेंगे तो चौवन आता है। तीसरा क्वेश्चन देख लीजिए, आपको मिल जाएगा क्वेश्चन में कि चार गुने तीन बराबर कितना होगा, तो देखिए दोनों जगह पे प्लस है तो चार में तीन से गुना करेंगे तो बारह। अब यहाँ पे एक बात और आ जाता है कि इसमें चर और अचर होते हैं, यानी एक होता है कांस्टेंट, एक होता है वेरिएबल, ठीक है। देखिए चर किसको बोलते हैं, चर क्या होता है, सबसे पहला प्रश्न है। देखिए जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है फाइव एक्स, तो इसमें एक है जो चर है, एक है जो अचर है। तो देखिए एक्स है जो चर है और पाँच है जो अचर है। तो देखिए चर क्या होता है, वैसी संख्याएं वैसी संख्याएँ जिसका मान बदलते रहता है, ठीक है, बदल, जिसका मान हमेशा क्या होता रहता है, चेंज होते रहता है, उसको हम लोग चर बोलते हैं। जैसे एग्जाम्पल में देख लीजिए, X Y Z A B C alpha beta gamma, इस प्रकार से जितने भी मतलब आ जाते हैं सब क्या चीज़ में आ जाते हैं, चर में आ जाते हैं। अगला हम लोग देखें कि अचर क्या, अचर वही इसका उल्टा हो जाएगा, यानी जिसका मान फिक्स हो, यानी नहीं बदलता हो, यानी यहाँ पे लिखेंगे अचर। अचर में क्या लिख, वैसी संख्या जिसका मान नहीं बदलता है उसको अचर बोलते हैं। जैसे में जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये सब जितना भी नंबर है क्या चीज़ है, अचर है, यानी इसका मान हमेशा फिक्स रहता है। लेकिन एक्स वाई जेड का मान आपको हमेशा चेंज होते रहेगा, ठीक है। तो यानी ये हो गया चर और अचर में डिफरेंस। तो यानी यहाँ पे यदि आपको चर और अचर एक साथ दे दे और आपको गुना करने के लिए बोले तो आप गुना कैसे कीजिएगा। देखिए सबसे पहला प्रश्न है कि टू एक्स, टू एक्स को तीन एक्स के साथ गुना करेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा। देखिए आपको यदि इस प्रकार का गुना दिखे जिसमें चर और अचर दोनों हो, चर और अचर दोनों हो, इसमें भी चर और अचर दोनों है, ठीक है, तो सबसे पहले आप तो प्लस और माइनस को देखिएगा कि यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे भी प्लस है, तो प्लस गुने प्लस बराबर क्या होगा, तो प्लस गुने प्लस बराबर प्लस। इसके बाद दोनों जित दोनों मतलब दोनों जगह पे अचर है तो दोनों अचर को गुना कर लीजिएगा, यानी दो को गुना करेंगे तीन से, तो दो में तीन से गुना करेंगे तो दो तिया छः। अब यहाँ पे रहा एक्स, यहाँ पे भी एक्स, अब यहाँ पे हम लोग एक्स यानी दोनों चर को गुना करेंगे तो एक्स को एक्स के साथ गुना करेंगे तो आ जाएगा एक्स स्क्वायर। देखिए इसको समझिए, एक फॉर्मूला होता है कि ए के पावर एम गुने ए के पावर एन बराबर ए के पावर एम प्लस एन। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यानी कि आपको क्वेश्चन में दे दे कि एक्स के पावर चार गुने एक्स के पावर तीन बराबर इसका जो आंसर आएगा एक्स के पावर चार प्लस तीन, यानी इसको हम सोल्व करेंगे तो आएगा एक्स के पावर सात। देखिए एक्स है या इसके पावर में कुछ है, यानी कि हम मान लीजिए कि एम है, एक्स के पावर एम, तो देखिए नीचे वाला को बेस, ऊपर वाला को पावर, ये नीचे होता है जो बेस, ऊपर होता है जो पावर। तो यानी कि ए के पावर एम यानी ए है जो बेस है और एम है जो पावर है, इसमें ए के पावर एन यानी एन है जो पावर है और ए है जो बेस है। यदि गुना में हो कोई भी दो च, मतलब व्यंजक गुना में हो और उसका बेस सेम हो, यानी यहाँ भी ए यहाँ भी हो ए, तो पावर आपस में जुड़ जाता है, पावर आपस में जुड़ जाता है, यानी ए के पावर एम गुने ए के पावर एन बराबर ए के पावर एम प्लस एन। तो यहाँ पे भी वही चीज़ हुआ है, दो एक्स गुने एक्स किए हैं तो एक्स के पावर कुछ नहीं है, इसका मतलब एक्स के पावर वन है। और फिर इसके बाद एक्स के पावर कुछ नहीं है, यहाँ पे भी कुछ नहीं तो इसके पावर एक्स पावर वन है। तो एक्स के पावर वन और वन को जोड़े हैं तो एक्स के पावर वन प्लस वन यानी एक्स के पावर टू, यही तो यहाँ पे लिखे हैं हम। यानी ये फार्मूला आपको याद रखना है कि ए के पावर एम गुने ए के पावर एन बराबर ए के पावर एम प्लस एन। अगला प्रश्न है, देखिए अगला क्वेश्चन सोल्व करेंगे कि यदि आपको गुणा करना हो टू एक्स स्क्वायर को फाइव एक्स के साथ तो कैसे कीजिएगा। देखिए टू एक्स स्क्वायर को फाइव एक्स के साथ गुना करना है तो पहले ही हमको यहाँ पे चिन्ह देखना है, दोनों जगह पे प्लस है तो प्लस गुने प्लस बराबर क्या होगा, तो प्लस गुने प्लस बराबर होगा हमारा प्लस। अब यहाँ पे दोनों अचर को गुना कर लेंगे सबसे पहले, तो इसमें अचर दो है, इसमें अचर पाँच है, तो दो में पाँच से गुना करेंगे तो आ जाएगा दस। और एक्स स्क्वायर को एक्स के साथ गुना करेंगे, देखिए एक्स स्क्वायर गुने एक्स, एक्स के पावर कुछ नहीं है यानी कि वन है, दोनों जगह पे बेस सेम है, पावर आपस में जुट जाएगा, यानी यहाँ पे हो जाएगा एक्स के पावर दो प्लस वन, एक्स के पावर दो प्लस वन के मतलब दो एक तीन, यानी एक्स के पावर हो गया यहाँ पे तीन। यानी इसको हम लिखेंगे कि प्लस दस एक्स के पावर तीन, यानी प्लस लिखने का ज़रूरत नहीं है, यानी दस के दस एक्स के पावर तीन, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए अगला है कि टू एक्स को यदि हम गुना करेंगे टू एक्स प्लस वाई के साथ तो क्या होगा। देखिए यदि यहाँ ये वाला तो आप सीख चुके हैं कि दोनों जगह पे सेम है तो गुना हो जाता है, लेकिन अलग अलग हो तो क्या होगा, यानी यदि गुना करना हो एक्स गुने बाई से तो क्या होगा। देखिए दोनों जगह पे ये चर हैं जो अलग अलग वैल्यू है, यानी कि दोनों एक एक्स है तो एक बाई है, यानी कि ये सजातीय पद नहीं है। सजातीय पद का मतलब होता है कि एक ही जैसा नहीं है, ठीक है। तो यानी ये एक्स है ये बाई है, तो ये आपस में गुना होगा तो सिर्फ एक्स और वाई एक साथ लिखा जाएगा, ठीक है। तो यानी कि इसको हम गुना करना सीखेंगे। तो सबसे पहले देखिए यदि आपको इस प्रकार का क्वेश्चन हो तो इसमें आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना है। यदि आपको गुना करना हो एक्स से बाई प्लस जेड में, तो आपको क्या करना होगा कि पहले इसके साथ गुना, फिर यही वाला चीज़ इसके साथ गुना, यानी एक्स बाई एक बार लिखा जाएगा, एक्स बाई और प्लस क्या हो जाएगा एक्स जेड, ठीक है, X Y plus X Z. यहाँ पे ध्यान दीजिए टू एक्स को यदि हम टू एक्स के साथ गुना करेंगे तो क्या होगा, तो टू एक्स गुने टू एक्स बीच में प्लस, यहाँ पे प्लस है यहाँ पे प्लस है, प्लस गुने प्लस क्या होगा प्लस, ठीक है, टू एक्स को बाई के साथ गुना करेंगे, टू एक्स गुने बाई, ठीक है। अब हम लोग इसको गुना कर लेते हैं, तो टू गुने टू, इसमें यहाँ पे दोनों जगह पे प्लस है तो क्या होगा, यहाँ पे आगे प्लस होगा। दो में दो से गुना करेंगे तो चार, एक्स में एक्स से गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस, यह अभी बताया था कि एक्स और वाई को यदि दोनों विजातीय पद हो यानी सजातीय पद ना हो तो दोनों को सिर्फ लिख देते हैं, यानी इसको लिख देंगे दो एक्स बाई, यानी इसका जो Gunanfal आया four x square plus two x y, यही इसका आंसर आएगा, ठीक है, Gunanfal आएगा। दोस्तों ये क्वेश्चन है जो द्विपद यानी द्विपद का द्विपद से गुना, यानी यहाँ पे भी दो पद है, यहाँ पे भी दो पद है, तो यानी दो पद, इसको गुना करना हम अगला वीडियो में सिखाएंगे, ठीक है। अभी तक आपको इतना समझ में आ गया होगा कि हम लोग एक पद का गुना कैसे करते हैं, ठीक है। और इसके बाद का वीडियो जो आएगा, जोड़ का आएगा, घटाव का आएगा, भागा का आएगा, ठीक है। तो वीडियो में बने रहिए हमारे साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। Thank you.